असलाम अलेकुम and हालो फ्रेंट, वैकम बेकिमाइट के मैं सालन, फ्रेंट आज हम बना रहे हैं बहुत ही तेस्टी, बिलकुल व्रेसोन स्थाली में मूर्गे मसल्नम, जी हाँ बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, लेकिन खाने में बहुत ही जादा लाजवाब, जब कभी आ तकरिवरन वन केची की है, आप चाहें तो चिकन के बड़े-बड़े पीसे भी ले सकते हैं, तो अब इस चिकन को हमें मैरिनेट करना है, तो मैं इसमें डारी हूँ वन टेश्पून नमक, उसके साथ ही उसमें डालेंगे वन टेबल इस्पून भरके अगरे गलस्टन का पत तो यहां प्राइब दालेंगे हरे मिल्चुक पीस, बान टीरी स्पून और दही एक कप लेगे, दही बिल्कुल फ्रेश है और आप डाल देंगे फुट कलर और बिलकुल अच्छे से पूरी चिकन पे तमाम मसाले हम उट कर देंगे, तो एडी के मसाले लगगे, अब चिकन को हम मारिनेट करने रख देंगे एक घंटे के लिए, तो चलिए अब इसकी हम जो ग्रेवी की तैयारी करते हैं, तो मैंने डाली तूपी स्पून ओल और इसमें डाल देंगे दो प्यास, और प्यास के साथी आच्छे से पुट कर लेंगे, प्यास को हमें तिंक कलर का करना है, प्यास को हमें ब्राउन बिलकुल नहीं करना है, तो प्यास का कलर चेंज होती ही, मैंने से मिला दी दो बड़े टमाटर, टमाटर बिलकुल लाल-लाल कलर के लिए, तो जादा बहतर है, और टमाटर को सॉफ्ट कर लेंगे, तो दीखे फ्रेंस, तो बस अफ्लें को बन कर दे बना लेंगे, और इसको हम अच्छे से मिक्सी ग्राइंडी में डाल कर इसका पेज बना लेंगे, पहले से हम थंदा करेंगे, फिर पेज बनाएंगे, अब यहां पर दीखे, मैंने लिए टूटेबल स्कून ओल और टूटेबल स्कून बटर, बटर का फ्लेवर मुर्ग मु जाल करेंगे, मुसलम यानी मैरीने की चिकल, अब इसको हम थखे चार्मेट पकाएंगे, अब इसको यह पास रखंगे, तक इसको अच्छे से घ्रिमाक आजाएंगे, बटर बहजरी मिक्सी ग्रिमाक उगए, दूसरी साइब भी कार्यादी हम तकर दूटेबल स्कून तकर चिकन को इस तरह से हम ढूनेंगे, अब यहां पर चिकन को हमें जलाना बाकी है, चिकन हमारी ग्रेल हो चीची है, लेकिन इसे जलना बाकी है, तो क्या करेंगे, अब हम स्लो कर देंगे, और इसे लीड लगा कर तक्रीबन 10 मिनेट में बिल्कु छो फ्लें पर पकने के लिए र हमारी जहेक को खोच चुकी है, यह देखिए, हड़ी नजर आ लिया है, यह इसका मतलब चिकन बिल्कु अच्छे से टेंडर होगे, यह गल गई है, तो अब इस चिकन को अलेट पलेट करेंगे, मसालों में बिल्कु अच्छे से कोट करेंगे, थोड़ा सा मसाला अंदर भी ताकि अंदर भी मसालों का फिल्वर बड़ा अच्छा सा आ जाए, तो यह देखा, आपने कितनी बहत्रीन से हमारी मर्ग मसलम बन रही है, अब जो हमने मसाला ग्राइंड किये थे, प्याज, तमाटर और काजू का, वो डाल दिया मैंने, और इससे भी बिल्कु अच्छे से भूल लेंगे, हमने यह मसाला जो है आखिर में डाले यानि चिकन गुन्ने के बाढ़ डाले क्यों? क्योंकि इसमें काजू होते हैं, अगर इसमें शुरुआत में मसाला लगने लगता है, तो इसलिए मैं इसे आखिर में डाली हूँ, अब इस मसाले में चिकन को बिल्कु अच्छे से कोट कर देंगे और अब इससे लीड लगा कर तक्रीबन चार से पांच मिट स्लो फ्लेम पर पका लेंगे तो ये देखिए पांच मिट हो चुके हैं और ये चिकन बहुत अच्छे से हमारी कूख हो चुकी है आप अपने चिकन के मताबिक चिकन को कूख करें चोट लिएसे फिर्फुल इस्टाइल में हम बिलकों सिंपल तरीके से इस से बना रहे है बनाने में कोई जन्य जर्ट नहीं तकर्रिबन टमाम चीजे हमारी घर में निकल जाती है तो ये तायार हो रही है हमारी मुर्ग एक मुसलम तो चलिए इसे घरम गरम सौफ़ करते है तो यह लीजी ए तैयारे मुर्ग मिसलम बहुती बहुती ही ग्रेवी जिसके कितनी क्रीजी स्मूद सी ग्रेवी है बहुती ही मज़ेगी होती है आप इसे राइस से या फिर भारी राइस ले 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 या बटर नान, शीर माल, पराठे जिसके साथ चाहए साफ कर सकते है या आपको मुझे कमेंट्स करने के जरूर बताए और रेसिपी पसंद आयो तो हमारे वीडियो को अपने दोस्तों किसा शेयर करें लाइक करें अपना और अपनी फामली का खुब भीहान रखें साथ में हमें भी दूआ में जरूर या